तो फ्रेंड्स, अगर आप भी नेचुरल तरीके के साथ अपने eyelashes को बहुत ज़्यादा ग्रो करना चाहते हैं, थिक करना चाहते हैं, ब्लैक करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको कभी भी फेक eyelashes लगाने की ज़रूरत ना पड़े, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। आपने इस रेमेडी को लाजमी बनाकर अप्लाई करना है। बहुत ही नेचुरल चीज़ों के साथ ये रेमेडी रेडी होगी। बहुत ही कम बजट में ये आपकी रेमेडी रेडी हो जाएगी। आपने बहुत सारी रेमेडीज़ यूज़ की होंगी eyelashes के हवाले से, बट इसके आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे।
Hello everyone, it's me Madiha Kiran, welcome back to my channel. तो ब्यूटीफुल गर्ल्स, कैसे हैं सब लोग? I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगी। तो जी जैसे कि मैं आपके साथ डिफरेंट किस्म की रेमेडीज शेयर करती रहती हूँ और आप लोगों ने मेरी रेमेडीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद भी किया है, और इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं आज की भी एक बहुत ही ज़बरदस्त आपके साथ रेमेडी शेयर करने लगी हूँ, जिसकी वजह से आपको फेक eyelashes लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, आज के बाद आपको फेक eyelashes लगाने की बिल्कुल भी लोड नहीं पड़ने वाली, क्योंकि आपकी खुद की लैशेज़ इतनी ज़बरदस्त थिक, स्ट्रॉन्ग एंड लॉन्ग हो जाएंगी कि आप मुझे दुआएं देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर देखते हैं कि कैसे हम इस मैजिकल क्रीम को रेडी करेंगे जो कि हमारी लैशेज़ को बहुत ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग और ब्लैक कर देगी।
तो गर्ल्स, इस रेमेडी को रेडी करने के लिए जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ वो है जी वैसलीन। वैसलीन अक्सर हमारे घरों में मौजूद होती है। तो जी यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून वैसलीन का लिया है। आप किसी भी ब्रांड की जो है वैसलीन यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून वैसलीन हम इस रेमेडी में यूज़ करने वाले हैं। सेकेंडली चीज़ जो मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है आपकी eyelashes के लिए। ये है जी कैस्टर ऑयल। ये आपको किसी भी अच्छे ग्रोसरी स्टोर से मिल जाता है। तो जी यहाँ पर मैं ऐड करने लगी हूँ one teaspoon castor oil. Castor oil आपकी eyelashes को थिक करता है, स्ट्रॉन्ग करता है और उन्हें लॉन्ग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो जी इसके बाद जो हम थर्ड चीज़ यूज़ करने वाले हैं वो है जी हाशमी वालों का सुरमा। आप किसी भी ब्रांड का सुरमा यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास देसी सुरमा हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो जी वन पिंच के करीब हम इसमें इनके एक चुटकी के बराबर हम इसमें जो है सुरमा के पाउडर ऐड कर देंगे। सुरमा आपकी eyelashes को बहुत ज़्यादा ब्लैक करता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। तो जी अब हम इन तीनों चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। जब तक कि मैं इन्हें मिक्स कर रही हूँ, जिन लोगों ने अभी तक भी मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्द से वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह की यूज़फुल वीडियोस बनाती रहती हूँ। और आप मेरी होम रेमेडीज़ को और मेरी ब्यूटी टिप्स को फॉलो करके ब्यूटीफुल से मोर ब्यूटीफुल हो जाएं। तो जिसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और अब मैं आपको बताऊंगी कि आपने इसे सेव कैसे करना है और आपने इसे यूज़ कैसे करना है ताकि आपको इसके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिल सकें। तो जी सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपने इसे स्टोर कैसे करना है। इस तरह का एक छोटा मोटा सा कोई भी जार ले लें, उसमें जी हम इस क्रीम को ट्रांसफ़र कर देंगे। क्रीम को ट्रांसफ़र करने के बाद जी ये जो क्रीम है ये आपके फिफ्टीन डेज़ तक इजीली स्टोर रह सकती है। फिफ्टीन डेज़ के बाद अगर ये बच भी जाए तो आपने इसे जो है डस्टबिन में फेंक देना है, यूज़ नहीं करना। फिफ्टीन डेज़ इसकी शेल्फ लाइफ है। तो जी अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसे यूज़ कैसे करना है।
तो फ्रेंड्स, ये जो क्रीम मैंने आपको रेडी करके दिखाई है, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसे यूज़ कैसे करना है। आपके पास घर में अक्सर इस तरह का मस्कारा ब्रश पड़ा हुआ था, उसे अच्छे से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद इस तरह से जी क्रीम लगाएं उसके ऊपर और ऐसे अपनी eyelashes पे अप्लाई करनी है आपने। आपने पहले भी कोई ना कोई रेमेडी लास्ट में यूज़ की होगी eyelashes के हवाले से, तो मैंने अक्सर देखा है कि जब भी हम कोई ऐसी रेमेडी यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है, हमारी स्किन पे ईचिंग वगैरह स्टार्ट हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, मगर इस रेमेडी से आपकी आइज़ पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला। ये देखिए जी, इस तरह से हम अपनी लोअर लैश पे भी लगाएंगे और अपर लैश पे भी लगाएंगे। दोनों साइडों पे अच्छे से लगा के रात को आपने आराम से सो जाना है और सुबह को उठ कर अपने मॉर्निंग में अपनी eyelashes को फेस वॉश करेंगे तो eyelashes भी ऑटोमेटिकली वॉश हो जाएंगी और इंशाअल्लाह ताला सेवन डेज़ के अंदर आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो जी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा जो अभी मेरी न्यू आने वाली बहनें हैं। मिलूंगी मैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा।